राजिस्थान के कोटा में इंजिनिरिंग और मेडिकल परीक्षाओं की तयारी के लिए हर साल डेड़ से दो लाख बच्चे आते हैं मगटाटा इंस्टिटूट अफ सोशल साइंस की ताजा रिपोर्ट कहती है कि इन बच्चों में बेचैनी, अकेलापन, वेट लॉस, ड्रॉग्ज, यौन संबंधी प्रयोगों की लत और लड़कियों में प्रेगनेंसी की घटनाएं आम हैं देखे रिपोर्ट राजिस्थान के कोटा शहर में रहकर इंजिनियरिंग और मेडिकल एक्जाम की तैयारी कर रहे बच्चों पर हुए एक अध्यन के नतीजे परेशान करने वाले हैं यह अध्यन टाटा इंसिट्यूट अफ सोशल साइंस ने कोटा में बच्चों की खुदकुशी के बढ़ते मामलों की वज़ा तलाशने के लिए किया था जिसके नतीजे हैरानी भरे हैं यहां पर रहे बहुत सारे बच्चे मानसिक और भावनात्मक समस्याओं से जूज रहे हैं सर्वेक्षन करने वाली टीम को 49 फीज़दी बच्चों ने बताया कि वे अकसर बेचैन और परिशान रहते हैं और 42 फीज़दी बच्चों ने कहा कि उन्होंने अपने दोस्तों को बेचैन पाया है 32 फीज़दी बच्चों ने कहा कि वे घंटों तक परिशान रहते हैं और कई बार उनकी बेचैनी कई-कई दिन तक बनी रहती है Tata Institute की टीम से बात करने वाले 28 फीज़दी बच्चे निराश और हताश महसूस करते हैं इतनी ही संख्या में बच्चों को लगता है कि वे किसी काम के नहीं हैं वे बेकार हैं नीन नहीं आना, भूक नहीं लगना, पाचन समस्या और ठकान की समस्या भी बच्चों में सामान्य तोर पर पाई गई लड़कियों में महावारी से संबंधित समस्याएं भी पाई गई बीते साल के शुरुवाती महनों में जब कोटा में तयारी कर रहे बच्चों में खुदकुशी की घटनाएं मीडिया की सुर्खी बनने लगी थी, तब Tata Institute of Social Science ने इस अध्यन की घोशना की थी संस्थान की प्रोफेसर सुजाता स्ष्रीराम की अगुवाई में हुए इस अध्यन में ये भी पता चला है कि बच्चों में ड्रग्स, अकेलापन, बेचैनी, वजन में कमी, यौन संबंधी प्रियोग और गर्वास्था की संभावनाएं भी आम है इंजिनियरिंग और मेडिकल के एक्जाम की कोचिंग के गड़ के रूप में मशूर कोटा की छवी बीते कुछ साल में खराब हुई है 2013 से 2017 के बीच यहां तैयारी करने आए 58 बच्चों ने खुदकुशी कर ली Tata Institute of Social Science ने कहा है कि अपने बच्चों को कोटा भेजने से पहले एक बार वहां जाके परताल जरूर करें शैनवाज मलिक की रिपोर्ट, Go News